नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त कुल्दीप सिर्षा अपडेट और दंगल टाइम पर आपका स्वागत है दोस्तों आप देख सकते है राणिया रोड से आपके साथ लाईव है और आप देख सकते हैं जो सब्जी मंडी के बिल्कुल पास की तस्वीर आपको दिखा रहे के उपर एक अवैद रूप से गव साड़ा बनी होई है क्या हाला आता है आप देख सकते हैं जो गव माता है गव गाएं के उपर इतनी बड़ी राजनेती होती है गव माता कितनी बद हालत में यहां आप देख सकते हैं क्या हालत बनी होई है और कूडे के जो धेर लगे और आप बिल्कुल जो ये पाणी है ये भी गुरलाल जी क्या सिती क्या बना हुआ यहाँ नमस्कार भाई सब ये तो परशाशन जो है न जी उसने बिल्कुल अपनी आंखे बंद कर रखी है जनता को रामबरों से छोड़ दिया है तो जब जनता हर तरह से अपना बरपूर टेक्ष बढ़ती है उसके बावजुद जनता की कहीं सुनाई नहीं है कहीं शिकायत कर लो कहीं कोई अपील दलील कुछ नहीं है जो नगर प्रिषद के जो अधिकारी है वो जनता के सेवक उने के विजाए मालिक बने बैठे हैं भी हमारे उपर कोई अपील दलील नहीं है जो हम करेंगे वही सत्य है हम जनता को नर्क में डाले वही उनको सवर्ग मानना पड़ेगा तो ये जो है अब जनता अपनी सवाई कितने एक टेम तक करे जनता अपनी गर की सवाई करे या अपने गर के काम दंदे करे या इनकी सड़कों के भी सवाई करे अगर सड़कों के भी जनता नहीं करनी है पुरलाल जी मैं टोकना चाहूँगा बीच में आप मैं कैमेरामेन को कहूँगा उदर की तस्वीरे थोड़ी सी दिखाए जादा ना दिखाए जादा ना दिखाए बस बस क्योंकि वो तस्वीरे विचलित कर सकती है यहां जो स्थीती पड़ी है बदबु जो उठ रही है यह मजबूर है कुड़े के ढेर में मुह मारने के लिए और जो गाय के उपर राजनिती होती है यह जो पब्लिक एल्स जो डिपार्टमेंट है अब यह किसली है अब यह प्रशासन जो है ना इतनी चिड रखता है अगर कोई जंता अपनी सवाई आप भी करने लग जाए ना त जंता से पील करूंगा आने वाड़ी जो विदान सवाच चुनाव है यह जो नगर परिषद के जो अधिकारी है अपनी ताना शाही दिखा रहे हैं परशासनी के दिकारी जो इतनी लापरवाई बरतर है यह जंता को रामरों से चोड़ रहा है मरने के लिए चोड़ रहा है अब इतनी बीमारी हैं फैल रही है इसका आखर कोन जम्यदार है जंता को क्यों दुखी कर रखा है जंता का इसमें क्या कसूर है क्या इसके लिए भी जंता आप बालतिएं ले के जंता पोचा लगाएगी पर यह पबलीक एल्थ जो है उनका कोई जम्यदारी नहीं बनती क् ग्रशिशन की जो पॉलूशन कर्यों हैं यह अवायाद डबने हुए हैं यह प्रशासनिक धिकारियों की मिली बख से मैं तो कहूंगा विगी मिली Chrome बख से बन रहे हैं नहीं तो आपन में खुले में da hanya इसकी माननेता से बन सकते हैं पुलूशन कंट्रोल बोर्ड आखिर कहा है क्या सिर्फ ड्राइबुट के लिए वह बात करना चाहूंगा गायें के उपर आपने स्थिती देख ली और जो पाणिये सिवरेज गायां छोड़ा गया यह भी स्थिती सभी देख रहे हैं लेकिन एक लगाया होगा उनकी टेकनिकल यह उसको देख के उन्हेंने नोकारी लगें तो converge मानी क्या ईंके जो दीकरीं कर्मचरीं यह उनका कोई दाईतब नहीं बनता अब यहां जो कई वारक आयेрах il ko अगर किसी तब करेंट लगता है और लगता है तो इसकी किसकी जुम्हेदारी है क्या बिजली निकम के दिखारी सिर्फ ठंडी अवालेने के लिए आते हैं या सब इदर उदर के जो अब कोई दौनमर का काम कराना हो बिजली निकम के जो अधिकारी है उनकी मिली बख से कहीं कुछ भी और इनको कमिशन के इलावा या पैसे के इलावा अपनी जुम्हेदरी कुछ नहीं दिखती इनको ये कूड़ा डालने के लिए जगह यही बनाई गई है क्या कूड़ा डालने के लिए जगह यही बनाई गई है सबी गेर रहे हैं तो करें तो क्या करें आप देख सकते हालात है अभी तीन दिन पहले ही हमने आपको सुबह सुबह लाइव वीडियो दी दी सिर्शा के कुछ ही हुआ थे उन्होंने अच्छी पहल की यहां की जो सफाई की थी यहां अच्छी जो सुरुआत की थी जब यहां पूरा एरिया को इस एरिया को चका चक कर दिया था पूरी सफाई कर दी थी लेकिन फिर तो परशासन की जिमेवारी बनती है कि इसको मैंटेन तो रख सकते हैं लेकिन यहां क्या हालात है आपके सामने है सब रहे हैं, कुछ यहां सथान इताद åtावि यहां पर, लख सब राएं तो बन जाए ऐसे तो यह पड़ी है मैंगी तारह था भुल आप देख सकते हैं टारे नंगी पड़ी है यहां पर, और Dire στα कोय आई भीज़ा हो सकता है तो उसको जो नियमा उनसार जो पुलूशन कंट्रोल बोड के जो नियम कहते हैं भी ऐसे डंप बनना चाहिए ना कि ऐसे खुले में डंप बनना चाहिए और जिसका जो परिणाम है दुश परिणाम वो जनता को बहुतने पड़े तो इसके लिए मैं डीजी साथ से मांग करू कोई बनती कारवाई जरूर करें तो दोस्तों आपने देखा क्या हालत बढ़ी है आपके सामने बिल्कुल जो लाई है एक अंकल जी और हमारे साथ है इन से बात करने नो इसकार अंकल जी यह क्या हालत बने पड़े हैं यह जद भी बारिश हती है ना जिद भी यह आरत हो ज जिर्शा सहर के उन्हों एक नौजवानों ने अच्छी पहल की थी यह पूरी सफाई की थी हम किसी राजनेत कर बात नहीं करते लेकिन यह युई आ थे गोकल सेतिया जीके साथ मिलके नोंने सफाई की थी अच्छा काम किया लेकिन परसासन ने चाहिए था ना इसमाने करके यहाँ पर हर बार बारिस आती है तो यह आलत होती है बारिस आती है तब पानी खड़ा होता है बिना बारिस के यहां कूड़ा खड़ा होता है और गोव माताई खड़ी होती है और यह चलती सड़क है यहां कोई हादसा भी हो सकता है और इधर जो ट्रासफार्मर है बिजली की तारे है यह खुली पड़ी है यहां भी कोई हादसा हो सकता है तो तस्वीरे आपके सामने हैं और आप देख करके खुद अंदाजा लगा सकते हैं ये जो गंदा पाणी सिवरेज का छोड़ा हुआ है ये स्थीती देख सकते हैं आसपास के ये लाई तस्वीरे हम दिखा रहे हैं सिर्षा अपडेट और दंगल टाइम की तरफ से तो धन्यवाज सातियों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें और परशासन तक ये बात पहुंचनी चाहिए वैसे तो ये बात परशासन की नाके नीचे हो रहा लेकि फिर भी आप इस वीडियो को शेयर करके आपना फर जरूर निभाएं धन्यवाज सातियों मैं आपका दोस्त कुल्दीप सिर्षा अपडेट और दंगल टाइम की तरफ से जय हिंद जय भारत